जानफरों की दुडिया भी शिकार और शिकारी के बीच का फासला ताकत फूर्ती और चलाकी का होता है यानि कि जिसके पास ये तीनों चीजे हैं उसका जंगल में जीवन पिता पाना काफी अजान हो जाता है आज जिस जानफर की हम बात करने चा रहे हैं उसे इन ही सारी पासा गया है उसकी एक दहार पोई जंगल को हिला कर रख सकती है ये इतना ताकतवर है कि अकिले ही जंगल के किसी भी जान पर सिपंगा लेने की हिमत रखता है जी हाँ दोस्तों हम बात कर रहे हैं टाइगर यानि कि बाग की आज हम आप के लिए टाइगर के ऐसे खुंखा अबले लेकर आए हैं जिन्हें देखने के बाद आप की भी रूह काप जाएगी टाइगर अटैक वाइल्ड पूर यहाँ पे एक जंगली सुवर अपनी प्यास को बुझाने के लिए तलाब के किनारे जा रहा है लेकिन उसे ये नहीं पता कि आज उसकी जीवन लीला ही खत अचने वाला होता है टैगर अपना आकरामक रूप दिखाता है और तेजी से इस पर जपट पड़ता है अचानक हुए हमले से सुवर घबरा कर कुछ कर नहीं पाता और ये टैगर के चंगल में आ जाता है वो अपनी जान बचाने के लिए खूप चिलाता है और हाथ पैर भ अचने कोई भी असर नहीं होता वो अपने शिकार को अगले ही पल नीचे किरा देता है वैसे तो जंगली सुवर भी काफी ताकतवर होते है बगर एक टैगर के सामने ये कहा ही टिक पाएंगे टैगर अटैक वार्टोग एक टैगर के कदम अचानक से शिकार को अपने पास पहले ये एक जगा खड़ा होकर शिकार का जाइजा लेता है और फिर ये अपने कदमों को बड़े ही धीमे से आगे बढ़ाता है ताकि शिकार को इसके आने का एहसास ही ना हो तर असल टाइगर की नजर है अपने से कुछ ही दूरी पर घूम रहे वर्थोग पर वर्थोग ए हमला नहीं करता है बगर वक्त पढ़ने पर ये काफी खतरनाग भी जाबित हो जाता है लेकिन यहां पर इसका मुकाबना एक टाइगर से होने वाना है जो इससे कई गुना अधिक खतरनाग है टाइगर इस वर्थोग पर पूरी टेची से हमला बोल देता है खुंखार शिक वर्थोग भी मौजूद थे लेकिन किसी की भी हिम्मत अपने दोस्तों को बचाने की नहीं होती और ये वर्थोग अपनी जान कबाकर टाइगर का आज का खाना बन जाता है टाइगर अटैक काउट एक भूका टाइगर जंगल में यहां से वहां भटक रहा होता है उसकी प बात का अंदाजा नहीं है कि टाइगर की कातिन लजर उस पर पढ़ चुकी है टाइगर दबे पाओ उसे शिकार के पीछे चल पड़ता है और उसके करीब पहुँचकर उस पर एक धमदार हमला कर देता है टाइगर का यह हमला इस गाय को हैरान करने वाला है लेकिन यह भी पीछे हटने वालों में से नहीं है खुद को बचाने के लिए यह जवावी हमले करती है मकर खुंखार शिकारी के आगे इसकी एक भी नहीं चल पाती खुंखार टाइगर इस गाय की गर्दन को अपने जबडों से पकड़ कर यहां से वहां घसीटने लग जाता है गाय की ल हो रहा है जहां एक गौर एक ताकतोर जानवर है और अपने सामने आने पारे यह हर शिकारी को धूल चटाने की ताकत रखता है तो वही टाइगर भी ताकत के वावले वे किसी से कम नहीं है टाइगर के नुकिले दात और दंतार पंचे शिकार को धर से अलग करने वे इसकी सहायता करती है टाइगर और गौर के बीच वे एक खतरनाक लड़ाई चल रही है टाइगर ने गौर को गरदन से पकड़ रखा है और अपने दियंतरन में करने की कोशिश कर रहा है लेकिन गौर भी इतनी जल्तिहार मानने वालों में से नहीं है वह लगातार अपने सिर से टाइगर को फेकने की कोशिश कर रहा है गौर के कुछ और साथी भी जो इसे टाइगर के शिकंचे से बचाने के लिए आगे आ रही है लेकिन एक अकिला टाइगर भी उन्हें सभी पर भारी बढ़ रहा है और अपने शिकार को छोड़ने का नाम ही नहीं ले रहा टाइगर इतना खुंखार जानफर है कि वहां आखिर में इस गौर को नीचे गिराने में सबल हो जाता है और उस गौर के दोस्त इस नजारे को देखते ही रह जाते है टाइगर अटैक क्रोकोडाइल टाइगर एक मांसाहरी किसम का जानफर है जो अपनी फूर्थी और तेज रफ़तार के लिए ही जाना जाता है अपने शिकार पर टाइगर की पकड़ इतनी मद्बूत होती है कि शिकार के लिए इसे छुड़ा बाना आसान नहीं होता है यह पहने अपने शिकार को पकड़ता है और फिर यह उसके मांस को नोच खाता है यहाँ पर एक टाइगर और मकरमच के बीच में खुंखार लड़ाई चल रही है और दोनों ही अपने शिकार को आसानी से छुड़ने वानों में से नहीं है टैगर ने खुंखार मकरमच के पीट पर वार किया है और उसकी शरीर पर अपने नुकिले दाथ से ये हमला करने में लगा हुआ है लेकिन मकरमच से जीत पाना इतना भी असान नहीं है क्योंकि वो एक खुद भी काफी ताकत वर किसम का जानवर है जो किसी भी शिकार को अपने जबरों से पकड़ कर उसे मारने की ताकत रखता है लेकिन यहाँ पर इसका सामना एक टैगर से है जो किसी से कम नहीं है ये टाइगर के पकड़ से छूटिने के लिए काफी जट पटाता है लेकिन वह कावियाब नहीं हो पाता और टाइगर इसे अपना शिकार बना लेता है दोस्तों यदि आपको हमार यह वीडियो पसंद आई तब आप हमारे इसे चैनल को सब्सक्राइब कर वीडियो को लाइक जरूर कर दे क्योंकि हमें यह वीडियो बनाने में काफी महनत लगती है धन्यवाद